बार में फसे थे नो लोग, जान बचाने के लिए बुल्डोजर लेकर निकल पड़ा सुभान खान, सुभान खान ने कहा कि अगर मैं मरूंगा तो अकेला मरूंगा और अगर वापस आऊंगा तो नो लोगों के साथ वापस आऊंगा तेलंगाना के खंबम जिले में बार के बीच एक पुल पर फसे नो लोगों को बचाने के लिए हरियाना के सुभान खान ने बुल्डोजर चलाया राज्जी सरकार का हेलिकॉप्टर खराब मौसम के कारण नहीं पहुंच सका था तब सुभान खान ने अपनी जान को जोकी में डाल कर सभी को सुरक्षित निकाल लिया आपको ग्यात हो कि तेलंगाना में भारी बारिच से हाहकार मचा हुआ है इस बीच तेलंगाना में बार के दौरान एक पुल पर फसे नो लोगों को बचाने के लिए बुल्डोजर चला कर हर्याना के सुभान खान ने असली हीरो बन कर उभरे खराब मौसम के कारण सरकारी हेलिकॉप्टर नहीं पहुंच सका तो सुभान ने अपनी जान जोकी में डाल कर बुल्डोजर से ही सभी को सुरक्षित निकाल लिया उनके इस हिम्मत की सभी हित्तारीफ कर रहे हैं वहीं विवक्षिन नेता के टी आर से खास तोर पर फोन करके बदाई दी है क्या है पूरा मामला दरसल तेलंगाना के खंमम जिले में मुन्नेरू नदी पर बने प्रकाश नगर पुल पर पानी का इस्तर बढ़ने से नौ लोग फस गए थे उन्होंने एक वीडियो बना कर राज्जी सरकार से मदद की गुहार लगाई थी सरकार ने भी तुरंत एक हेलिकॉप्टर भेजा लेकिन खराब मौसम के कारण वह मौके पर नहीं पहुंच सका तब सुभान खान ने ये साहसिक कदम उठाया सुभान ने फैसला किया कि वह अपना बुल्डोजर लेकर फासे हुए लोगों को बचाएगा दूसरों ने उन्हें जोखिम के परती आगा भी किया था और जाने से मना भी किया था